नमस्कार दोस्तों, Shri Ram Solar में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम जो है एक नॉर्मल इन्वर्टर को Solar Inverter में कनेक्ट कन्वर्ट करेंगे। तो हमारा जो आ, सामान है वो तैयार है, पैनल और SMU वगैरह जो है वो तैयार है, स्टैंड हमने जो है तैयार है। तो ये देखिए जो है हम 165 वाट के तीन पैनल जो है इंस्टॉल कर रहे हैं और जो स्ट्रक्चर है वो कस्टमर के डिमांड के हिसाब से है, बजट के हिसाब से है। और हमने जो है स्ट्रक्चर को कोटिंग किया हुआ है, एक स्पेशल पेंट है, वाटरप्रूफ पेंट है, उससे किया हुआ है। और तीन पैनल जो है एक सौ पैंसठ वाट के हम इंस्टॉल कर रहे हैं, बारह वोल्ट में है, यूटीएल कंपनी के हैं और साउथ की डायरेक्शन में इसको इंस्टॉल किया है। और सबसे पहले जो है हम पैनल के जो स्क्रू वगैरह हैं उसको हम कस लेंगे। उसके बाद जो है हम ड्रिल मशीन की सहायता से जो है फास्टनर इसमें डालेंगे। एक सौ पैंसठ वाट के पैनल हैं, इनके जो है कस्टमर के पहले से ही एक इन्वर्टर बैटरी लगा हुआ है, तो दिन का जो भी लोड होगा वो सब जो है सोलर पर चलेगा, बैटरी भी चार्ज होगी, दोनों चीज़ें एक साथ होगी। ये देखिए हमने स्क्रू से जो है नट से इसको टाइट कर लिया है। उसके बाद जो है हम फास्टनर डालकर इसको कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद कस्टमर जो है खुद ही इसको ईंट वगैरह से जो है इसका फाउंडेशन तैयार कर लेगा। ये देखिए इस तरीके से जो है तीनों पैनल जो है हमने एक पर्टिकुलर 25 डिग्री एंगल पे, क्योंकि मेरे एरिया का जो एंगल है वो 25 डिग्री है, तो उस पर जो है हमने इसको इंस्टॉल कर लिया है। ये यूटीएल कंपनी का पूरा जो है सेट है जिसमें पैनल है और हमारा जो है SMU है। SMU की वीडियो भी मैंने पहले डाली हुई है। तो तीनों पैनल जो हैं हमने इंस्टॉल कर लिए हैं और फास्ट नट को जो है हमने इसमें डाल दिया है ताकि ये स्ट्रक्चर कहीं भी जो है हिलेगा भी नहीं, काफ़ी अच्छे मजबूती से जो है ये इंस्टॉल हो जाएगा। अब जो है तीनों पैनल के जो है प्लस को हमें एक साथ जोड़ना है और माइनस को एक साथ जोड़ना है, क्योंकि 12 वोल्ट में है सिस्टम, तीनों पैनल 12 वोल्ट में है। एक पैनल की वीओसी जो है वो 22.5 है, तो हमें जो है इन सभी को जो है 12 वोल्ट में लगाना है। तो उसके लिए जो है हमने काफ़ी अच्छे से टैपिंग की हुई है। हम इसमें चाहते तो टी जो जॉइंटर आते हैं तीन वाला वो भी हम लगा सकते थे, लेकिन बजट इश्यू आ जाता है और वो ईजीली जो है अभी अवेलेबल भी नहीं है, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, हमने ये भी लगा दिए हैं, इसको भी आप लगा सकते हैं। तो ये फाइनल जो है स्ट्रक्चर बन के जो है खड़ा होकर तैयार हो गया है। तीनों पैनल एक पर्टिकुलर एंगल पे लगे हुए हैं और धूप जो है बिल्कुल भी नहीं आ रही है, बारिश हो रही थी थोड़ी देर पहले। और ये हमने जो है पाइप की सहायता से जो है वायर को हमने इसके अंदर डाल दिया है और जहाँ पर इन्वर्टर बैटरी लगा हुआ है वहाँ तक जो है वायर हम नीचे लेके गए हैं। वायर जो है हमने सिक्स एम एम वायर लगाया हुआ है। और ये देखिए बैटरी के जो पॉजिटिव टर्मिनल है तो SMU के पॉजिटिव को बैटरी के पॉजिटिव से पहले सबसे पहले कनेक्ट करना है और नेगेटिव को नेगेटिव से कनेक्ट करना है। ऐसा करते ही हमारा SMU जो है वो रन होने लग जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए आप, ये स्टार्ट हो गया है। उसके बाद जो है SMU को जो है फाइनली ये देखिए आप, हमने वायर यहाँ से लेकर जो है ऊपर से हमने SMU में जो है कनेक्ट कर दिए हैं। तो पूरा सिस्टम जो है आपको पता ही है कि SMU को कनेक्ट कैसे किया जाता है। तो इन्वर्टर बैटरी के थ्रू जो है ये कनेक्ट हो गया है। और SMU को देखिए ये जो है इसकी जो रीडिंग्स है अभी हम आपको दिखाते हैं। तो मैक्सिमम जो है 40 एम्पेयर इसमें आ रहा है, इसका जो डिफ़ॉल्ट है। और बैटरी का वोल्टेज जो है 12.65 वोल्ट और 12.6 एम्पेयर ट्यूबलर जो है बैटरी को चार्ज कर रहा है। सोलर से जो है 12.3 या 12.6 एम्पेयर अभी आ रहे हैं, जबकि धूप बिल्कुल भी नहीं है। और अगर कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट्स के माध्यम से मुझसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।